Hello, welcome back to the channel. कहिए कैसे हैं आप? I hope कि आप बहुत अच्छे होंगे, आप अपना, अपनी पढ़ाई का और अपनी फैमिली का अच्छे से ध्यान रख रहे होंगे। आज हम यहाँ पर करने वाले हैं complete theory consumption function. Consumption function इसके अंदर चार पांच टॉपिक रहेंगे कि जो consumption Function है वो क्या है। इसके बाद आप पढ़ोगे कि एपीसी, एमपीसी और एपीएस, एमपीएस इन चीज़ों के बारे में, यानी कि जो इसकी एट्रीब्यूट्स हैं। उसके बाद आप पढ़ोगे कि जो साइकोलॉजिकल लॉ ऑफ consumption क्या है और इसको निर्धारित करने वाले कौन-कौन से फैक्टर, यानी कि जो सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव फैक्टर हैं उनके बारे में हम देखेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं एक मोटिवेशनल कोट्स के साथ। शिक्षा एक ऐसी उड़ान है जिसे पंखों की जरूरत नहीं, यह सिर्फ ध्यान मांगती है, इसे रटने की जरूरत नहीं। मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, तू जरा हिम्मत तो कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू जरा कोशिश तो कर। यानी कि मुश्किल नहीं है दुनिया में, तू जरा हिम्मत तो कर, कुछ भी मुश्किल नहीं है इस दुनिया में, हिम्मत करके देखिए तो, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू जरा कोशिश तो कर। आइए स्टार्ट करते हैं consumption Function. देखिए जो consumption Function है वो केन्स का जो consumption Function है वो तीन चीज़ों के ऊपर डिपेंड करता है। फर्स्ट है कि जो एमपीसी है वो जीरो से ज़्यादा होती है और एक से कम होती है। वैसे ही जब इनकम इंक्रीज करती है तो एपीसी क्या करती है, डिक्लाइन करती है। और जो consumption है वो Function है डिस्पोजेबल इनकम का, यानी कि डिस्पोजेबल जो करंट इनकम है, आपकी इनकम में से जो टैक्स देने के बाद जो इनकम बचती है, डिस्पोजेबल इनकम वो होती है जिसको आप खर्च कर पाए, यानी कि खर्च करने योग्य जो आय है उसके ऊपर आपका consumption डिपेंड करता है। तो देखिए एमपीसी ग्रेटर देन जीरो कैसे होती है, जब हमारी इनकम इंक्रीज करती है। इनकम इंक्रीज होने पर क्या होगा, हमारा consumption भी इंक्रीज करता है, तो इसलिए जो हमारी एमपीसी होती है वो क्या होती है, ग्रेटर देन जीरो। उसके बाद आप देखोगे कि लेस देन वन कैसे होती है, जब हमारी इनकम इंक्रीज करती है तो उसके साथ साथ हमारी सेविंग भी इंक्रीज कर जाती है, तो जितना भी हमारा इनकम है उसका सारा पार्ट हम कंज्यूम नहीं करते बल्कि कुछ सेव भी कर लेते हैं। तो इसलिए जो एमपीसी होती है वो क्या होती है, लेस देन वन भी होती है। जब इनकम बहुत ज़्यादा से बढ़ जाती है, और ये जो है, ये जो है यहाँ पर, इसका मतलब है कि जब इनकम हमारी बहुत ज़्यादा से इंक्रीज कर जाती है, हम बहुत ज़्यादा जब अमीर हो जाते हैं, तो हमारा जो एपीसी, एपीसी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है सी डिवाइड बाय वाई। तो हमारी जब इनकम बहुत ज़्यादा से इंक्रीज कर जाती है तो consumption पर किया जाने वाला खर्च जो है वो कम हो जाता है, जिसके कारण से जो हमारी ये एपीसी है वो डिक्लाइन करती है। तीसरी बात है कि जो consumption है वो डिस्पोजेबल, करंट डिस्पोजेबल इनकम के ऊपर डिपेंड करता है। देखिए, जो केन्स है वो मानकर चलता है कि लॉन्ग रन नाम की कोई चीज़ नहीं होती, जो होता है वो सिर्फ शॉर्ट रन में ही होता है। तो इसलिए उनका जो consumption Function है वो शॉर्ट रन consumption Function है। इनका जो Function है वो शॉर्ट रन consumption Function है, यही ध्यान रखिए, शॉर्ट रन consumption Function है। और जो ये consumption Function उन्होंने खुद नहीं बताया कि मैं शॉर्ट रन की बात करता हूँ। हाँ, उन्होंने ये तो कहा कि जो लॉन्ग रन है, लॉन्ग रन का किस, लॉन्ग रन के बारे में कौन जा, जानता, उसके वहाँ तक तो सब क्या कर जाएँगे, डेड हो जाएँगे, यानी कि मर जाएँगे। लेकिन उसने ये कहीं पर नहीं लिखा कि शॉर्ट रन consumption Function है। जो दूसरे इकोनॉमिक्स आए, जब उन्होंने स्टडी किया तो पाया गया कि जिस तरीके का रिलेशन इसकी थ्योरी में है, तो इनकी थ्योरी में है, तो ये रिलेशन बताता है कि इनका जो Function है वो शॉर्ट रन है। आइए देखते हैं कि जो इनकी थ्योरी को कहाँ पर सपोर्ट किया गया है। जो इतने भी मतलब यहाँ पर जो भी स्टडी हुई, जो भी रिसर्च हुई, जो दो हमारे सेकंड वर्ल्ड वार का जो समय रहा, फर्स्ट और सेकंड वर्ल्ड वार के बीच का जो समय रहा, वहाँ पर क्या हुआ, consumption और जो इनकम है उनके टोटल जो आंकड़े हैं उनको देखा गया और इन आंकड़ों से जो consumption Function है इसको सपोर्ट किया गया। यानी कि consumption Function का मतलब है जो consumption Function है इनकम का, और इनकम इंक्रीज करेगी तो consumption भी इंक्रीज करेगा, जो हमने अभी तीन बातें बताई। तो इन्होंने जो consumption Function है ये सेकंड वर्ल्ड, फर्स्ट और सेकंड वर्ल्ड वॉर जो हुआ उसके बीच में जो हमारा समय था एक तरीके से स्टडी किया गया, तो देखा गया कि जो consumption है वो Function है इनकम का, इस चीज को सपोर्ट किया गया। इस चीज ही को सपोर्ट नहीं किया गया जो तीनों बात अभी हमने बताई। लेकिन जब महामंदी आई यानी कि 1929-30 में, उस टाइम पर देखा गया कि जो इनकम लो थी, यानी कि इनकम क्या थी, एक तरीके से लो थी। लो इनकम होने के कारण से तो आपका जो consumption था और जो सेविंग थी वो भी क्या थे, consumption और जो सेविंग है वो भी हमारे लो थे। तो इसका मतलब ये है कि जब हमारी लो थे, लेकिन जो हमारी एमपीसी है उस टाइम पर वो क्या थी, यानी कि जीरो। अब देखा कि जो हमारी एमपीसी है उस टाइम पर जीरो से ज़्यादा और एक से कम थी। इसके अलावा यहाँ पर पाया गया है कि जो सी अपॉन में वाई है वो हाई था। अभी मैंने लो बताया था वहां पर, हाई का मतलब है कि उस टाइम पर इनकम क्या थी, कम थी। तो इ, कम इनकम के होते हुए, यानी कि हमारे पास मान लिया जाए कि दस हजार रुपये सैलरी है, तो दस हजार में से आप क्या बचा पाओगे। तो इसलिए जब लो इनकम होती है तो जो सी डिवाइड बाय वाई होता है, जो एपीसी होती है वो हाई होता है, और जब इनकम ज़्यादा होती है तो ये लो हो जाएगा एपीसी जो है। तो यहाँ पर ये चीज़ें पाई गई। तो महामंदी जब आई तो उस टाइम पर ये जो केन्स ना दूस, केन्स ने जो दूसरा अनुमान लगाया था ये वाला, ये भी सत्य सिद्ध हुआ कि जो हमारा consumption है, जो इनकम में जो चेंज आता है वो क्या होता है, हमारा जीरो से ज़्यादा होता है और एक से कम होता है। और लास्ट में फिर पाया गया जो थर्ड जो उन्होंने दिया था कि जो consumption है वो Function है इनकम का। जो ये लास्ट में जो लाइन उन्होंने बोली कि consumption जो है वो Function है इनकम का, इस बात को सपोर्ट किया कि इसके अदर कोई वेरिएबल इतना मजबूत नहीं था, वेरिएबल इतना स्ट्रोंग नहीं दिखाई दिया कि वो consumption को इम्पैक्ट कर पाए, तो इसलिए ये बात भी प्रूफ कर दी गई। तो आप देखिए तीनों, अ, बातें जो हैं केन्स की थ्योरी की वो क्या कर दी गई, एक तरीके से प्रूफ कर दी गई, उनको सपोर्ट किया गया। आइए अब देखते हैं हम कि ये तीन बात आपने देख ली है कि जो एमपीसी है वो जीरो से ज़्यादा होगी, एक से कम होगी, इनकम इंक्रीज करेगी तो आपकी एपीसी डिक्लाइन करेगी, जो consumption है वो Function है डिस्पोजेबल इनकम का और वो भी करंट इनकम का। तो आप देखिए जो consumption Function है वो हमारा इनकम के ऊपर डिपेंड करता है, ये ध्यान रखिएगा आप, consumption जो हमारी इनकम के ऊपर डिपेंड करता है। जैसे जैसे हमारी इनकम इंक्रीज होती है वैसे वैसे consumption भी इंक्रीज होता है। एक समय ऐसा आता है कि जहाँ पर इनकम और consumption दोनों एक दूसरे के इक्वल हो जाते हैं, वहाँ पर जो हमारी सेविंग है वो जीरो हो जाती है। तो ये ध्यान रखिएगा। अब स्टार्टिंग में अभी मैं आपको बताऊंगी, स-, सिंपल इतना ही अभी समझिए कि जो हमारा consumption है एक तरीके से consumption का और जो इनकम का जो रिलेशन है वो नॉन प्रोपोर्शनल है, नॉन प्रोपोर्शनल और प्लस में रिवर्सिबल है, रिवर्सिबल है। इसका मतलब है रिवर्सिबल का कि नॉन प्रोपोर्शनल का तो मतलब ये है कि जैसे जैसे इनकम इंक्रीज होती है वैसे वैसे इनकम इंक्रीज होने पर आपका consumption भी इंक्रीज होता है। लेकिन एक समय ऐसा आता है जब इनकम और consumption दोनों एक दूसरे के इक्वल हो जाते हैं और सेविंग हो जाती है जीरो। इसके बाद यदि इनकम इंक्रीज करती है तो इनकम के इंक्रीज करने से एक पार्ट जो हमारा सेविंग है वो भी इंक्रीज करता है। तो इसलिए बोलते हैं कि जैसे जैसे इनकम इंक्रीज करेगी इस पॉइंट के बाद तो हमारे consumption भी इंक्रीज करेगी, बट उतने से नहीं जितने से इनकम, इसलिए बोला कि नॉन प्रोपोर्शनल है। रिवर्सिबल का मतलब है जब हमारी इनकम डिक्रीज करती है, इनकम डिक्रीज करती है तो हमारा consumption भी डिक्रीज करता है, यानी कि जैसे इनकम इंक्रीज हुई थी वैसे ही consumption भी इंक्रीज हुआ है, डिक्रीज हो गई तो consumption भी डिक्रीज हो जाएगा। ये है रिवर्सिबल। इसके बाद आप देखोगे कि जो consumption Function है यहाँ पर केन्स का जो consumption Function है वो एक तरीके से इंडिपेंडेंट है। केन्स कहता है इंडिपेंडेंट, इसका मतलब है कि आपका उपभोग किसी दूसरे व्यक्ति के उपभोग के ऊपर निर्भर नहीं करता, यानी कि जो आपका consumption है वो कैसा है, इंडिपेंडेंट है, कि आप चाहे मर्जी कुछ भी करो, आप अपने पड़ोसी को देखकर अपने consumption को चेंज करने वाले नहीं हो। तो आइए आगे देखते हैं इस थ्योरी में फिर क्या है। देखिए यहाँ पर कि ये यहाँ पर आपने एक डायग्राम बनाना है। ओ एक्सिस पर आप इनकम को लोगे और ओ वाई एक्सिस पर आप consumption को लोगे। यहाँ पर आप consumption को लोगे और यहाँ पर आप ओ एक्सिस पर आप इनकम को लोगे। अब देखिए स्टार्ट करते हैं इसको। अभी कुछ समय के लिए आप एस को भूल जाइए, इसका बाद में यूज करके दिखाएँगे। अब ये जो consumption Function है ये इस तरीके का consumption Function है, शॉर्ट रन consumption Function है। C equal to C naught plus B Y. समझिए कि जो सी नॉट है ये आपका ऑटोनोमस consumption है, ऑटोनोमस consumption है ये, और जो बी है ये आपका स्लोप है, या जिसको आप बोलो एमपीसी है। एमपीसी का फॉर्मूला होता है change in C divide by change in Y. Income में चेंज होने से consumption में कितना चेंज आएगा, यानी कि ये वो consumption है जो इनकम के साथ डिपेंडेंट है। जब आपकी इनकम अगर यहाँ पर आप जीरो कर देते हो तब भी आप इतना कंज्यूम करोगे। तो इसका मतलब क्या है कि जब आपकी इनकम जीरो हो जाती है तो आप कुछ ना कुछ कंज्यूम करते रहोगे, जो कि ये ऑटोनोमस है, ठीक है ना, ये इस इनकम से क्या है, इंडिपेंडेंट है। तो इसका मतलब क्या है कि जब इनकम जीरो होगी तो क्या होगा, C equal to C naught, इतना आपका consumption रहेगा। तो ये एमपीसी, एमपीसी जो होती है वो होती है change in C divide by change in Y, income में चेंज होने से consumption में जो चेंज आया। तो ये देखो अगर आपके पास ऐसे दिया हुआ कि C equal to C naught plus B Y, और अगर आपने यहाँ पर निकालना है A P C, A P C अगर आपने निकालना तो आप करोगे सी डिवाइड बाय वाई, यहाँ पर भी C naught divide by Y करोगे, और यहाँ पर क्या हो जाएगा B no, B Y divide by Y, तो ये वाई से वाई कैंसिल हो जाएगा, तो ये आपका फॉर्मूला बचेगा कि A P C equal to C naught divide by Y plus में बी। तो ये चीज़ें भी आपको निकालनी आनी चाहिए। आइए अब स्टार्ट करते हैं। आपने देख लिया इसके स्लोप के बारे में। स्लोप का मतलब होता है ढलान। अब देखिए जब आपकी इनकम जीरो है तो आपका consumption कितना, इतना। तो जब आपकी इनकम है जीरो, ये आपकी इनकम है यहाँ पर, तो आपका consumption का लेवल कितना है, ये आपकी इनकम यहाँ से जीरो से हम स्टार्ट करते हैं कि इनकम है हमारी जीरो, तो उस टाइम पर हम इतना कंज्यूम करते हैं। जैसे जैसे हमारी इनकम इंक्रीज होती है वैसे वैसे हमारा consumption भी इंक्रीज होता है, लेकिन एक समय ऐसा आता है जहाँ पर इनकम और consumption दोनों एक दूसरे के बराबर हो जाते हैं। तो ये आपका इनकम है, ये आपकी इनकम है और ये आपका consumption है। तो जैसे जैसे हमारी इनकम इंक्रीज हुई वैसे वैसे हमारा consumption भी इंक्रीज हुआ। ये जो एरिया है ये आपको दिखाता है कि आपका consumption ज़्यादा है इनकम से। जब आपका consumption ज़्यादा होता है इनकम से तो उस टाइम पर आप क्या करते हो, किसी से क्या करोगे, उधार लोगे, यानी कि या फिर आप, आप आपकी जो भी कुछ बचत है उसको क्या कर दोगे, डिससेव कर दोगे। तो उस टाइम पर जो आपकी सेविंग होती है वो होती है नेगेटिव, यानी कि यहाँ पर जो ये एस, ये आप ले सकते हो कि सी नोट है, ये कोई एस नोट है, तो उस टाइम पर हमारी सेविंग क्या होगी, नेगेटिव होगी। जब वो पॉइंट आएगा कि इनकम और consumption एक दूसरे के बराबर हो जाएंगे ये वाला, तो उस टाइम पर सेविंग क्या हो जाएगी आपकी, जीरो हो जाएगी। उसके बाद जैसे जैसे इनकम बढ़ेगी, ये वो इनकम है जहाँ पर इनकम ज़्यादा और consumption कम, तो जो आप जितना आप कम कंज्यूम कर रहे हो उतना ही आप क्या कर रहे हो, सेव कर रहे हो। तो जैसे जैसे इनकम इंक्रीज होगी तो उतना जितनी इनकम इंक्रीज हुई है उतने से आपका consumption इंक्रीज नहीं होगा, क्योंकि उसका एक पार्ट क्या कर लिया जाएगा, सेव कर लिया जाएगा। तो ये आपने देख लिया, जो consumption Function है उसमें ये वाला डायग्राम जो है वो बनाने की ज़रूरत नहीं होती। सिंपल बताओगे कि जो consumption है वो Function है हमारा इनकम का, और कैसा रिलेशन है, पॉजिटिव रिलेशन है, बट नॉन प्रोपोर्शनल है, यानी कि नॉन प्रोपोर्शनल है, ये प्रोपोर्शनल रिलेशन नहीं है कि इनकम इंक्रीज करेगी तो consumption भी इंक्रीज करेगा, बट उतने से नहीं जितने से income. Thank you so much. आप वीडियो को।